Hello everyone, good morning. कैसे हैं मेरे सारे फ्रेंड्स? आई होप कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइज़ फिर से मैं एक और नया व्लॉग लेकर आ गई हूँ। आई होप आपको ये व्लॉग भी पसंद आएगा। तो अभी जस्ट बस मैं उठी थी और टाइम हो रहा था पौने सात का। पौने सात बजे मैं उठी थी, साढ़े छः बजे का अलार्म लगाती हूँ, बट वही है उठते उठते ना दस से पंद्रह मिनट जो है लेट हो ही जाता है। तो बस फेस वॉश किया था सबसे पहले और देखिए अभी ना बाहर मैं जो है कर्टेन वगैरह ओपन कर रही थी रूम के और विंडो खोल कर दिखाती हूँ। बाहर इतना सुंदर व्यू रहता है ना इस टाइम मॉर्निंग के टाइम पर, मतलब जो सूरज है ना वो निकलना ही स्टार्ट होता है तो चारों तरफ ना रेड रेडनेस रह हुई रहती है। तो ये व्यू देखना ना मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा जो चीज़ मुझे अच्छी लगती है वो मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, क्योंकि आप सब भी मेरी फैमिली हैं। और उसके बाद ना मतलब फेस वॉश करके ना मुझे थोड़ा सा ड्राई ड्राई फील हो रहा था, क्योंकि विंटर्स है ना, तो फिर जो है ना फेस थोड़ा सा ड्राई लगने लगता है मॉर्निंग में वॉश करने के बाद। तो मैंने थोड़ा सा जो है मॉइस्चराइज़र वगैरह लगा लिया है। और साथ ही लिप्स तो मेरे इतने ज़्यादा ड्राई रहते हैं ना कि मैं रात को भी जो है अच्छे से लिप बाम लगा के सोती हूँ और मॉर्निंग में भी उठकर जो है ना मुझे लिप बाम अप्लाई करना पड़ता है। तो बस यहाँ पर जो है आ, मैंने अपना जो स्किन केयर कह सकते हैं वो कर लिया था। और हेयर तो मेरे ठीक ठाक ही थे, वैसे भी उठने के बाद मैं कभी कोम नहीं करती हूँ हेयर। और अभी जो है ना मैं पहन रही थी सॉक्स, डुग्गू अभी उठा नहीं था, मैं और हिमांशु उठ चुके थे। तो हिमांशु तो उठकर बाहर भी चले गए थे, वो इतना पानी वानी गर्म कर रहे थे। मैं जो है यहाँ पर इतना जो है सॉक्स वगैरह पहन रही हूँ, क्योंकि ठंड इतनी ज़्यादा है ना कि बिना सॉक्स के तो बिल्कुल भी मतलब रहा नहीं जाता है। सॉक्स में भी ना पैर शाम के टाइम आते आते ना मेरे तो पैर जो है ना ऐसे ठंडे से हो जाते हैं, तो इसलिए मैं तो बिना सॉक्स के बिल्कुल नहीं रह सकती हूँ। और साथ ही बस रात में जो मैं अपने सामान अपने पास रख के सोती हूँ ना उसको उसके प्लेस पे रख दूँगी। जैसे एक मॉइस्चराइज़र रखती हूँ मैं जो कि हैंड्स पर अप्लाई करती हूँ सोने से पहले, साथ ही जो है पानी की बोतल रहती है और एक गिलास रहता है, क्योंकि कभी-कभी डुग्गू जो है ना रात में पानी मांगने लगता है, तो फिर इतनी ठंड में उठना तो पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो इसलिए पास में ही रखती हूँ। और देखिए हस्बैंड जो है इतना बाहर से मिल्क वगैरह जो सामान मंगाया था ना वो उठा कर ले आए हैं। तो पानी गर्म था, बस मैं गिलास में पानी लेकर जो है ना अपना पानी वगैरह पीने बैठ जाऊँगी। और ये टाइम ना बड़ा तसल्ली का टाइम होता है, गरम गरम पानी जब गले से नीचे जाता है ना तो इतना रिलीफ मिलता है सुबह सुबह थोड़ा सा जो है गर्म पानी पीने से। मतलब जैसे सुबह उठते हैं ना तो थोड़ी सी अभी जो है ना मेरे गले में खराश सी लगने लगती है, बट जैसे ही गर्म पानी पीती हूँ ना बहुत रिलीफ सा मिलता है। उसके बाद जो है मैंने ये स्टैंड रात में यहीं रखा था, तो इसको जो है मैं अभी तो कमरे में शिफ्ट कर रही हूँ, क्योंकि अभी पूरी तरह से धूप नहीं निकली थी। जब धूप निकलेगी ना तो मैं उसको बालकनी में रख दूँगी। और फिर उसके बाद मैं आ गई थी सीधा किचन में।
नाश्ते वगैरह की तैयारी करने के लिए। तो आज ना मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि जब डुग्गू की online classes चल रही हैं ना तो मैं सारे काम को जो मॉर्निंग का काम होता है, डुग्गू की साथ में क्लास भी चल रही होती है, तो मैं सब कुछ कैसे manage करती हूँ, वही जो है ना मैं आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो गाइज़ वीडियो को जो है ना लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपना प्यार दीजिएगा भर भर के, और कमेंट ज़रूर किया कीजिए क्योंकि आपके कमेंट पढ़ना ना मुझे बेहद पसंद है। तो बस आज किचन में आई तो देखिए आज ना मतलब मैंने पहले ही सोच रखा था कि आज ना सुबह उठने के बाद मैं जो है अपने जो आलमंड है ना उनको ज़रूर जो है पील कर लूँगी और खा लूँगी, वरना अभी पता पिछली जब से ये ठंड इतनी बढ़ी है ना, क्या हो रहा है कि बादाम भिगो देती हूँ बट खाने भूल जाती हूँ, फिर वो नेक्स्ट डे खाए जाते हैं। बट आज मैंने सोच लिया था सुबह उठते ही कि नहीं आज जो है ना सबसे पहले जो है ना मैं बादाम वगैरह को छील लूँगी। तो ठंडे पा जैसे पानी में भिगो रखते हैं ना तो वो ठंडे हो जाते हैं, तो उनका जो छिलका है ना वो थोड़ा रिमूव करने में दिक्कत होती है। तो मैं क्या करती हूँ, कटोरी में गर्म पानी करती हूँ थोड़ा सा और उसमें वो बादाम डाल देती हूँ, तो फिर वो काफ़ी अच्छे से जो है ना उनका छिलका वगैरह उतर जाता है। तो बस बादाम यहाँ पर छील लिए थे और मैंने खा भी लिए हैं अपने हिस्से के, हिमांशु के और डुग्गू के मैंने रख दिए थे एक साइड। और अभी जो है ना बर्तन जो थे वॉश किए हुए जो सूख चुके थे उन सबको जो है उनके प्लेस पर लगा दूँगी। और नाश्ते का तो मेरा जो है एक दिन पहले ही डिसाइड रहता है, तो नाश्ते में आज बनने थे गोभी के पराठे। तो गोभी भी जो है ना मैंने रात में ही ग्रेट करके रख दी थी, क्योंकि फिर सुबह सुबह जैसे फ्रिज से निकालो ना इतनी ज़्यादा ठंडी रहती है तो हाथ भी काम नहीं करते सुबह सुबह, और फिर जल्दी भी रहती है, क्योंकि मुझे यही रहता है कि बस जल्दी जल्दी से जो है ना नाश्ता वगैरह का काम तो निपट ही जाए डुग्गू के जो है क्लास होने से पहले। वैसे तो मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं डुग्गू की क्लास शुरू होने से पहले ना मोस्टली अपने घर के सारे काम कर लेती हूँ, सिर्फ मेरा जो है शावर लेना रह जाता है, वो वो भी मैं जो है ना क्लास के बीच में ले लेती हूँ। तो बस यहाँ पर जो है मैंने बताया गोभी मैंने रात में ही ग्रेट करके रख दी थी तो वो निकाल ली है। साथ में बस यहाँ अब आटा लगा रही हूँ मैं, तो आटे में बस थोड़ा सा नमक डाला है मैंने और हल्के गुनगुने पानी से जो है ना मैं इसको गूँथ कर रख दूँगी। उसके बाद मैं जो मतलब मसाले वगैरह डालूँगी ना गोभी में वो ऐड करूँगी। तो गोभी को जो है ना मैंने ग्रेट करके फ्रिज में ही रख दिया था, बट इसको जो है ना मतलब हाथ से छूना नहीं पड़ रहा है तो इसलिए इतने हाथ ठंडे नहीं होंगे। लेकिन अगर सुबह सुबह जो है ग्रेट करने बैठ जाओ तो फिर हाथ तो लगाना ही पड़ता है, गोभी पकड़नी पड़ती है, तो फिर बहुत ज़्यादा ठंडे से हो जाते हैं हाथ। तो बस आटा गूँथ कर मैंने रख दिया था कि पाँच सात मिनट जो है थोड़ा सा रेस्ट कर लेगा तो अच्छे से जो है अच्छे पराठे बनेंगे। और उसके बाद मैंने बस अपने वही सिंपल से मसाले मिक्स किए हैं, गरम मसाला, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर। थोड़ा सा मैंने जीरा भी इसी में ऐड कर लिया था।
और कश्मीरी मिर्च पाउडर। और बस सबको मिक्स कर लिया था। नमक मैंने अभी ऐड नहीं किया था क्योंकि अभी जो है डुग्गू को मैं उठाने गई थी तो उठ तो चुका था, बट वही बिस्तर से उठते उठते बच्चे ना काफ़ी टाइम लगा देते हैं। तो मैंने फिर नमक जो है ना आने के बाद ही इसमें मिक्स किया था कि मुझे यही डर था कि कहीं ये पानी ना छोड़ दे तो फिर पराठे बनाने ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएंगे। तो बस डुग्गू भी उठ के आ गया था। तो अभी जो है उस हिमांशु उसके लिए जो है ना पानी गर्म कर रहे थे। पानी जो गर्म किया था मॉर्निंग में वो ख़त्म हो चुका था, तो डुग्गू के लिए बस थोड़ा सा पानी गर्म कर रहे थे। तो हमने ना डुग्गू को भी आदत डाली हुई है सुबह सुबह थोड़ा सा पानी पीने की, मतलब थोड़ा सा आनाकानी तो बच्चे करते हैं, बट वही है जब तक मतलब हम उन्हें किसी भी चीज़ का जो है यूज़ टू नहीं करेंगे तो बच्चे जो है ना फिर उस आदत को सीखते नहीं हैं। तो इसलिए ना उसे हम भी थोड़ा थोड़ा पानी ज़रूर पिलाते हैं उठने के बाद। तो बस उसको पानी वानी पिलाते, फिर वो दोनों थोड़ी सी जो है फुटबॉल वगैरह खेलते हैं, थोड़ा सा वार्म अप होते हैं दोनों, क्योंकि एकदम से उठाने के बाद जो है शावर दिलाना भी सही नहीं रहता है। तो तब तक मैं जो है ना यहाँ पर पराठे बना रही थी। तो मैंने क्या किया था, जो पराठे बनाए थे मैंने दो पराठे तो बना लिए थे, बट जो हस्बैंड के लिए जो पराठे थे ना मैंने सिर्फ उनको तवे पर मतलब सेक लिया था, बट उन्हें जो है घी नहीं लगाया था। वो मैं भी आपको आगे दिखाऊंगी। और साथ ही साथ पराठा सिक रहा था तो मैंने तब तक जो है ना सोचा चलो दूध भी जो है ना बॉईल करने के लिए रख दूँ, क्योंकि फिर जो है ना नाश्ता करने के बाद एकदम से ना ये रहता है कि बस फटाफट से ना किचन क्लीन कर दो। साढ़े आठ बजे तक हमारा नाश्ता हो जाता है। तो उसके बाद मुझे आता है कि अब जो है ना आधा घंटा बचा है, एक घंटा बचा है क्लास होने में, तो और सारे काम भी होते हैं, जैसे बेड बनाना, लिविंग रूम को थोड़ा सा ठीक करना, कपड़े वॉश करने के लिए डालना। तो बस मैं यही कोशिश करती हूँ कि जल्दी जल्दी से ना नाश्ता करने के बाद जो है किचन क्लीन कर दूँ। लेकिन अगर दूध बॉईल नहीं हो पाता तो फिर थोड़ी दिक्कत होती है। तो इसलिए मैंने आज जो है ना मिल्क भी नाश्ता बनाते बनाते बॉईल होने के लिए रख दिया था कि नाश्ता भी बनता रहेगा। और दूसरी बात, अगर मतलब मैं सामने ही खड़ी हूँ तो मेरा जो मिल्क है ना वो भी मतलब गिरेगा नहीं। तो बस यहाँ पर मैंने दो दो पराठे बनाए थे और फिर जो है ना डुग्गू नहा लिया था, तो मैं उसको जो है कपड़े वगैरह पहनाने चली गई थी। और अभी मैं आई थी तो यहाँ पर बस डुग्गू के लिए मैंने पराठा बनाया था ना, तो उसके ऊपर मैं थोड़ा सा बटर लगा रही थी, क्योंकि सर्दियों में ना गले सबके ख़राब हो रहे थे, तो डुग्गू को तो मैं अभी कर्ड नहीं दे रही हूँ। और ये देखिए मैं बोल रही थी ना कि हस्बैंड के लिए मैंने पराठे जो है ना सिर्फ ऐसे ही सेक दिए थे थोड़े से, और घी मैंने उनको बाद में लगाया था। तो यहाँ पर देखिए मैं ना मतलब प्लेट लेकर आ गई थी डाइनिंग टेबल पर, और डुग्गू जी का आता पता नहीं, उसे ना मतलब सुबह सुबह खेलने की लगी रहती है, बड़ी मुश्किल से डांट कर जो है ना नाश्ता करने के लिए बैठाना पड़ता है। तो डुग्गू तो नाश्ता कर रहा था, तब तक मैं जो है आ, मैंने चाय बनाई थी उसके बाद, और फिर मैं और हिमांशु भी जो है नाश्ता करने बैठ गए थे। तो आठ पैंतीस या चालीस तक ना हमारा नाश्ता हो जाता है डेली। मेरी यही कोशिश रहती है डेली कि साढ़े आठ या मतलब तो पाँच दस मिनट ऊपर नीचे हो जाएं, बट उससे लेट ना हो।
तो बस नाश्ता वगैरह हो गया था, उसके बाद मैं आ गई थी किचन में, किचन को क्लीन करने के लिए। तो यहाँ पर जो है ना किचन वगैरह को अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और मैं किचन को जो है ना मतलब दो, जो मेरा कुक स्टोव है ये, इसको दो बार क्लीन करती हूँ, एक बार गीले कपड़े से और एक बार सूखे कपड़े से। और आज जो है मैंने ये थोड़ी सी जो कैबिनेट थी किचन की, इनको भी क्लीन कर दिया था। तो बस ज़्यादा देर नहीं, दो मिनट सारी लगती है इनको क्लीन करने में। तो डुग्गू का भी नाश्ता बस हो चुका था और उसकी जो है क्लास शुरू होने में भी थोड़ा टाइम था, तो वो भी टीवी वगैरह वॉच कर रहा था। और तब तक जो है ना मैं अपनी क्लीनिंग पर लगी हुई थी। और डेली ना मेरा मतलब यही सेम रूटीन चल रहा है अभी तो, जब से उसकी online classes स्टार्ट हुई हैं। अब जब उसका स्कूल खुलेगा तब रूटीन जो है थोड़ा सा चेंज हो जाता है, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बस अभी जो है थोड़ा सा फ्रिज वगैरह को भी मैंने क्लीन कर दिया है। और डुग्गू की मैम का ना मैसेज आ गया था कल इवनिंग में ही कि उनके मतलब वीक में ना उनके एक्टिविटी वगैरह होती है कुछ, जो ये प्रोजेक्ट टाइप के होते हैं, तो उनका मैसेज आया था कि आज भी एक ना प्रोजेक्ट होना था। तो बस वही काफ़ी सारे जो है ना उसके उसमें ये एक्टिविटी दी गई हैं। तो मैं बस जो मतलब टेन नंबर तक उन्हें करा दिया था, इलेवन नंबर की जो मुझे एक्टिविटी थी वो सर्च करनी थी, तो मैं इसमें देख रही थी, तो बॉक्स में सबसे नीचे से जो है इलेवन नंबर मिला। तो वही बस सर्च करके मैं रख रही थी कि जब तक उसकी क्लास शुरू होती है ना उससे पहले ही जो है ना मैं निकाल कर रख दूँ। और देखिए मतलब डुग्गू ना यहाँ पर पता नहीं क्या क्या फैलाता रहता है, इस वाले रूम में ना उसके टॉय रखे रहते हैं, तो जब मन करता है वो उन सबको इधर उधर फैला देता है। उसके बाद डुग्गू की ना क्लास अब स्टार्ट हो गई थी, मैं उसको जो है सब कुछ अरेंज करके आ गई थी। अभी प्रेयर वगैरह हो रही थी उनकी, और साथ में शुरू में मैम सिर्फ जो है राइटिंग वगैरह काम कराती हैं, तो वो डुग्गू ना खुद से कर लेता है। तो मैं इसलिए आ गई थी बेडरूम में कि बेडरूम आज मुझे बेडशीट वगैरह चेंज करनी थी ना, तो फिर टाइम लगने वाला था। तो बस सबसे पहले जो ब्लैंकेट था ना वो मैंने बाहर डाला, हस्बैंड वाला ब्लैंकेट को आज धूप में डालना था, अपने वाला मैंने कल डाल दिया था। तो धूप अच्छी निकल रही है ना, तो फिर जो मतलब कपड़े जो ओढ़ते हैं ना उनको धूप लग जाए तो अच्छा लगता है, तो बस धूप में डाल देते। और अब यहाँ पर बेडशीट भी चेंज कर रही हूँ। और सबसे अच्छी बात ये लगती है कि धूप निकल रही है ना, तो फिर बेडशीट जो है ना चेंज करने का थोड़ा मन भी करता है, क्योंकि वॉश करने के लिए डाल दो तो फिर वो हाथ के हाथ सूख भी जाती है। तो यहाँ पर बस बेडशीट को मैं थोड़ा अरेंज कर दूँगी। और डुग्गू को भी मैं साथ साथ में देख रही थी, तो डुग्गू को मतलब अच्छा लग रहा है ऑनलाइन क्लास अटेंड करके। शुरू के दिन तो मतलब उसने इतने डिसिप्लिन में ली थी क्लास, बट अब ना वो थोड़ी सी शरारत करने लगा है, आ, मतलब इधर उधर जो है थोड़ा सा हो ही जाता है। तो वही है, बच्चे को जब कोई चीज़ शुरू शुरू में करते ना तो उन्हें वो ज़्यादा अच्छी लगती है, फिर वो थोड़ी मतलब बोरियत सी होने लगती है।
तो वो बोल भी रहा था मुझसे कि मैं उससे पूछ रही थी कि तुम्हें ऑनलाइन क्लास ज़्यादा अच्छी लग रही है या ऑफ मतलब ऑफलाइन, तो वो कहता दोनों अच्छी लगती हैं, बट कह रहा मम्मा उसमें ना मतलब फ्रेंड से बात नहीं कर सकते ऑनलाइन में, ना किसी को हेलो कर सकते हैं, ना बाय बोल सकते हैं। तो थोड़ा ये तो डिफरेंस होता है कि बच्चे जब स्कूल जाते हैं ना तो वो इंटरेक्ट कर पाते हैं एक दूसरे से। तो बस कुछ नहीं, बस दो तीन दिन की और बात है, फिर से जो है स्कूल ओपन हो जाएंगे तो फिर से जो है बच्चे स्कूल जाने लगेंगे, तो मेरा रूटीन भी जो है ना थोड़ा सा चेंज हो जाएगा ये। तो बस देखिए यहाँ पर बातों बातों में मैंने बेडशीट वगैरह चेंज कर दी थी और मेरी ये वाली बेडशीट भी ना काफ़ी मेरे व्यूअर को पसंद आती है। मुझे अपनी ब्लू वाली ज़्यादा अच्छी लगती है, आ, ये भी अच्छी लगती है बट मुझे ब्लू ज़्यादा पसंद है। तो मैंने बेडशीट चेंज की थी, तो फिर सोचा आज ना मतलब जो डेली मतलब में कपड़े पहने जाते हैं वो नहीं थे, क्योंकि कल ही सारे वॉश हो गए थे। और अभी बस डुग्गू के कपड़े थे, डुग्गू के पापा के थे, थोड़े से ही थे, मतलब एक लोट में लगाने लायक भी नहीं थे। तो फिर मैं सोचा चलो उनको कल ही लगा देती हूँ, जब कल थोड़े से ज़्यादा हो जाएंगे, और आज बेडशीट जो है वॉश कर देती हूँ। तो मैंने इसलिए बेडशीट लगा दी थी। और उसके बाद मैं आई थी फिर से बेडरूम में, यहाँ पर जो है ना मेरा जो ये सामान रखा रहता है, तो ये मतलब ये वाला जो एरिया था ना वो क्लीन नहीं हुआ था, तो बस उसको भी जो है कोलिन की हेल्प से मैंने मिरर वगैरह को अच्छे से क्लीन कर दिया था, क्योंकि मिरर मिरर वगैरह जो है ना ये डेली डेली में तो क्लीन नहीं हो पाते हैं। तो और उसके बाद मैं आई थी इधर जहाँ मेरे हस्बैंड अपना काम करते हैं, तो ये वाला रूम ना फैला हुआ था थोड़ा सा। डुग्गू ने पता नहीं शाम इस पर कागज़ कुछ किया होगा उसने, तो इस पर ना कागज़ के काफ़ी सारे पीसेस पड़े थे। तो फिर मैंने और भी मतलब सामान फैला हुआ था, तो मैंने सोचा बस इस बेडशीट को जो है ना थोड़ा सा झाड़ कर बिछा देती हूँ, क्योंकि चेंज तो ये ना मैंने दो तीन दिन पहले ही की थी और इस पर जो है ना ना तो कोई सोता है ना कोई लेटता है, तो फिर मतलब इतनी जल्दी चेंज करने का कोई मतलब भी नहीं होता है। तो बस इसको जो है थोड़ा झाड़ कर मैंने दोबारा से इसको बिछा दिया था और बस फिर पिलो वगैरह रख दिए थे। तो बस इन छोटी छोटी चीज़ों का मैं ध्यान रखती हूँ, तो इसलिए मेरा घर जो है ना थोड़ा सा नीट एंड क्लीन रहता है और घर को नीट एंड क्लीन देखना मतलब मुझे अच्छा लगता है। तो इसलिए बस कोशिश यही रहती है कि अपने घर को जितना ज़्यादा हो सके ना मैं उतना अच्छे से manage कर पाऊँ। उसके बाद आई थी मैं लिविंग एरिया में, डुग्गू की क्लास चल रही थी तो मैं यहाँ पर क्लीनिंग कर रही थी, उसे भी देख रही थी। तो बीच भी बीच में ना उसने मुझे बुला लिया था, उसकी मतलब कुछ मैम बता रही थी तो वो मुझसे पूछने लगा था। तो बस बीच बीच में जो है ना डुग्गू की क्लास भी देख लेती हूँ। और आज जो है ना उसकी एक्टिविटी होनी थी ना, तो इसलिए मैं फिर शावर लेने भी नहीं गई थी, नहीं तो मैं उसकी क्लास के बीच में ही ना शावर लेने चल जाती हूँ। आज जब उसकी क्लास फिनिश हुई तभी मैं गई थी शावर लेने।
तो क्योंकि एक्टिविटी थी तो मुझे यही था कि वो पता नहीं खुद से कर पाएगा या नहीं, लेकिन उसने ना काफ़ी अच्छे से एक्टिविटी करी थी। ब्रेसलेट बनाना था आज उन्हें, जो वो होते हैं ना बटन, उनकी हेल्प से, तो वो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। वो मुझे पहनाने भी आया था बनाने के बाद। तो आज जो है ना मैं अपने प्लांट्स को भी थोड़ी सी जो है टेक केयर कर रही थी। मतलब इतनी ठंड हुई ना तो बेचारे प्लांट्स की ना बिल्कुल देखभाल नहीं हुई। और मेरी मतलब इस साइड ना सोसाइटी में इतने ज़्यादा कबूतर हो रहे हैं ना, मतलब उन्होंने सारे प्लांट्स को इतनी बुरी तरह से गंदा कर रखा है। तो मतलब मुझे ना अपने प्लांट्स देखकर बहुत अजीब लगता है, मतलब सब जगह इतनी गंदगी कर रखी है ना उन्होंने, अब कुछ कर भी नहीं सकता। अब मैं सोच रही हूँ जब थोड़ा सा वेदर अच्छा हो जाएगा ना तो मुझे सारे प्लांट्स जो है ना अपने धुलने पड़ेंगे, अच्छे से बालकनी को क्लीन करूँगी। और बस सारे काम हो गए थे, डुग्गू की क्लास भी यहाँ पर ख़त्म हो गई थी। और अभी देखिए वो ना मतलब मैं जब शावर लेने गई थी तो उसका हाफ ब्रेसलेट बना था। देखिए जो मैं पहन रही हूँ ना, मैं उसने ब्रेसलेट मुझे पहनाया था तो वो हाफ बना था। तो वो मुझे कि बोलने आया था कि मम्मी जल्दी से आ जाओ, आपके लिए ना एक सरप्राइज़ है, तो वो वही दिखाने आया था। तो बच्चे ना मतलब इन चीज़ों में ना एक्टिविटी वगैरह में काफ़ी खुश रहते हैं और वो सीखते भी बहुत जल्दी हैं इन सब चीज़ों से। तो बस यहाँ पर शावर वगैरह लेकर आ गई थी और बस यहाँ पर अपना थोड़ा सा जो है स्किन केयर वगैरह करूँगी, मॉइस्चराइज़र लगाऊंगी और बस चलते हैं हम अब इस वीडियो के एंड की तरफ। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और गाइज़ आप ना मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं कभी-कभी जो है अपडेट देती रहती हूँ, तो वहाँ पर भी फॉलो कीजिएगा। और अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो मेरा व्लॉग तो आप जो है ना अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।